नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करने वाले हैं मार्च के महीने में कौन से ऐसे पौधे हैं जिन्हें हम कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। मार्च का महीना पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इस टाइम पे पौधों की नई ग्रोथ शुरू हो जाती है। इसके साथ ही जो भी पौधा आप कटिंग से लगाते हैं, बहुत ही आसानी से इस टाइम पे कटिंग लग जाती है। फ़र्स्ट प्लांट है हमारा गुलदावरी। अगर आपके पास भी गुलदावरी के पुराने पौधे हैं तो आप उनकी साइड पे देखिएगा। इस तरीके से आपको छोटे छोटे पौधे नज़र आएँगे। आप इन्हें निकाल के किसी अलग गमले में लगा सकते हैं। और जो ये नए पौधे तैयार होंगे, इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होगी, साथ ही इनकी ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा अच्छे से होगी। तो देखिए, इसी तरीके से मैंने गुलदावरी के साइड से पौधे निकाल निकाल के इस तरीके से गमले में लगाए हुए हैं, जिनकी ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से हो रही है। तो इस तरीके से आप अपने गुलदावरी के पौधों को नेक्स्ट सीजन के लिए बचा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है मनी प्लांट। मनी प्लांट इस टाइम पे कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इस टाइम पे आप इसकी कटिंग को पानी या मिट्टी दोनों में आसानी से लगा सकते हैं। मनी प्लांट की पाँच से छः इंच की कटिंग आसानी से लग जाती है। नेक्स्ट प्लांट है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट के साइड में जो छोटे छोटे बेबी प्लांट निकल के आते हैं, आप इन्हें निकाल के अलग मिट्टी पर लगा दीजिए। ये भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। बस हमें पानी का ध्यान रखना होता है कि इसमें हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, नहीं तो ये छोटे छोटे प्लांट गल के ख़राब हो जाएँगे। नेक्स्ट प्लांट है पर्सलिन और मॉसरोज। देखिए दोस्तों, गर्मियों में सबसे ज़्यादा फूल देने वाला ये पौधा पर्सलिन और मॉसरोज होता है, जो बहुत ही कम केयर में हमारे गार्डन को फूलों से भर देता है। तो आपके पास जितने भी पुराने पौधे हैं पर्सलिन या फिर मॉसरोज के, आप उनकी छोटी छोटी कटिंग करके अलग अलग गमलों पर लगा दीजिए और बहुत ही जल्दी इनकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है बेबी सनरोज का। बेबी सनरोज का प्लांट भी दोस्तों कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। अगर आपके पास इसका पुराना पौधा है तो आप उसमें से छोटी छोटी कटिंग करके अलग अलग गमलों में लगा दीजिए, क्योंकि बेबी सनरोज का प्लांट जो कटिंग से तैयार होता है उसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है, साथ ही उसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छे से होती है। नेक्स्ट प्लांट है टर्टल वाइन। टर्टल वाइन का भी इस टाइम पे अब ग्रोथ का टाइम आ गया है। इनकी आप छोटी से छोटी एक से दो इंच की कटिंग भी आप लगा लेते हैं तो वही कटिंग इसकी चल जाती है। तो इस टाइम पे आप इस प्लांट को भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है ड्रेसिना। ड्रेसिना की आप कोई भी वैरायटी आपके पास है, हर किसी वैरायटी को आप इस टाइम पे कटिंग से लगा सकते हैं। ये भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। नेक्स्ट प्लांट है एरेंथमम। एरेंथमम की भी आपके पास कोई भी वैरायटी हो, हर वैरायटी को आप इस टाइम पे कटिंग से लगा सकते हैं। पाँच से छः इंच की कटिंग इसकी किसी भी मिट्टी पे लगा दीजिए, बहुत आसानी से ग्रो कर जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है जेट प्लांट। जेट प्लांट भी इस टाइम पे कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। इसकी तीन से चार इंच की छोटी छोटी कटिंग भी लग जाती है।
सिर्फ हमें पानी का ध्यान देना है कि जेट प्लांट की कटिंग में अगर हमने बहुत ज़्यादा पानी दिया तो इसकी कटिंग गल के ख़राब हो जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है डेविल बैकबोन। डेविल बैकबोन की आपके पास कोई भी वैरायटी हो, उस वैरायटी को आप अभी इस टाइम पे कटिंग से लगा सकते हैं। पाँच से छः इंच की कटिंग इसकी आसानी से लग जाती है। आप किसी भी टाइप की मिट्टी पे इसको लगा दीजिए। सिर्फ पानी का हमें इसमें ध्यान देना होता है कि पानी हमें इसे बिल्कुल कम देना होता है, नहीं तो इसकी भी कटिंग ज़्यादा पानी से गल जाती है। नेक्स्ट प्लांट है अजवाइन या मैक्सिकन मिंट का। इसकी भी तीन से चार इंच की छोटी से छोटी कटिंग भी आसानी से लग जाती है। आप इसे छोटे बड़े किसी भी पॉट पे आसानी से ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है पेंसिल कैक्टस। पेंसिल कैक्टस भी इस टाइम पे आप कटिंग से लगा सकते हैं। इसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। आप इसकी पाँच से छः इंच की कटिंग कट करके किसी भी मिट्टी पे लगा दीजिए, बहुत आसानी से लग जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है यूफोरबिया मिली। यूफोरबिया मिली की प्लांट से जो साइड में इस तरीके की ब्रांचें निकल आती हैं, आप इन ब्रांचों को कट करके दो तीन दिन के लिए छाया वाली जगह पर रख दीजिए और दो तीन दिन बाद आप इसे वेल ड्रेन मिट्टी पर लगा दीजिए। सिर्फ हमें पानी का ध्यान रखना है, पानी हमें इसे बहुत कम देना होता है, नहीं तो यूफोरबिया मिली की कटिंग गल जाती है। नेक्स्ट प्लांट है जिरेनियम। अगर आपके पास जिरेनियम का कोई पौधा है तो आप अभी उसे कटिंग से तैयार कर सकते हैं। पाँच से छः इंच की आप इसकी कटिंग लगा दें, बहुत आसानी से इसकी कटिंग इस टाइम पे ग्रो कर जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है चंपा। चंपा की कटिंग भी आप इस टाइम पे लगा सकते हैं। जब भी हम चंपा की कटिंग को लगाते हैं तो कटिंग को हमें तीन से चार दिन के लिए छाया वाली जगह पर रख देना है और उसके बाद हम इसे नॉर्मल किसी भी मिट्टी पर लगा देते हैं तो कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है। नेक्स्ट प्लांट है बास्केट प्लांट। बास्केट प्लांट भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। बास्केट प्लांट के साइड में जो छोटे छोटे बेबी प्लांट निकल के आते हैं, आप उन्हें कट करके नॉर्मल किसी भी मिट्टी पर लगा दीजिए, बहुत आसानी से ग्रो कर जाएगी। नेक्स्ट प्लांट है purple heart plant. Purple heart plant भी कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। छोटे बड़े किसी भी पॉट पे लगाइए, आसानी से ग्रो कर जाएगा। नेक्स्ट प्लांट है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट भी कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। इसकी जो पत्तियां होती हैं इसको कट करके आपको वेल ड्रेन मिट्टी पर लगाना होता है। सिर्फ हमें पानी का ध्यान रखना है कि अगर हमने बहुत ज़्यादा पानी दिया तो इसकी कटिंग बहुत जल्दी गल के ख़राब हो जाएगी, तो इसे भी हम इस टाइम पे कटिंग से लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है हटजोड़। हटजोड़ का प्लांट भी इस टाइम पे हम कटिंग से लगा सकते हैं। इसकी भी तीन से चार इंच की कटिंगें आसानी से ग्रो कर जाती है। इस पौधे को भी पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है। नेक्स्ट प्लांट है कैक्टस। कैक्टस की आपके पास कोई भी वैरायटी हो, आप हर किसी वैरायटी को इस टाइम पे कटिंग से लगा सकते हैं और बहुत ही आसानी से इसकी कटिंगें लग जाती है। नेक्स्ट प्लांट है कोलियस। कोलियस की कटिंग भी इस टाइम पे बहुत आसानी से लग जाती है। आप इसकी पाँच से छः इंच की कटिंग को नॉर्मल मिट्टी पर लगा दीजिए, बहुत ही अच्छे से इनकी कटिंगें ग्रो हो जाएंगी। तो इन पौधों की कटिंग को दोस्तों आप इस टाइम पे लगा सकते हैं। ये जितने भी पौधे मैंने आपको बताए हैं बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं और इन पौधों की देखरेख भी हमें बहुत कम करनी होती है। वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।